हेलो दोस्तों नमस्कार, welcome back to my YouTube channel S S Gupta. फिर से आपको लास्ट पार्ट में स्वागत है, क्योंकि इससे पहले मैं तीन पार्ट बना चुका हूँ CSAT 2022 का, जिसमें मैं पूरा 60 तक जितना भी मैथ और reasoning क्वेश्चन थे उसको सॉल्व किया। इस पार्ट में 60 टू 80 के बीच में जितना भी क्वेश्चन होंगे उसको अच्छा तरीका से सॉल्व करेंगे और फिर अगले वीडियो में आपको 2021 का वीडियो मिलेगा जो भी चार पार्ट में होंगे और इसी प्रकार से टोटल CSAT का कंप्लीट कर दिया जाएगा। उसके बाद आपका कॉम्प्रहेंशन का मिलेगा कि कॉम्प्रहेंशन को कैसे सॉल्व करें, क्या करना का उसमें लॉजिक होता है, क्या किन किन बातों पर ध्यान देने की जरूरत है। तो चलिए हम लोग लास्ट पार्ट में शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन से लेकर के यानी 60 से लेकर 66 तक आपको कॉम्प्रहेंशन था, 67 में आपको reasoning है और चार पाँच क्वेश्चन के बाद फिर maths मिलेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन में दिल्ली, दिल्ली के सभी अक्षरों का प्रयोग करते हुए कितने विभिन्न पांच अक्षरी शब्द बना सकते हैं जिनका कोई अर्थ हो अथवा ना हो बनाए जा सकते हैं, जबकि प्रत्येक शब्द डी से शुरुआत हो और आई के साथ खत्म हो, यानी डी से शुरू होना है और आई में खत्म होना है। तो ये भी परमुटेशन कॉम्बिनेशन वाला है। तो क्या करेंगे, तीन है, तीन ही है ना, तीन दो एक, ओके, तीन दूना छः, बस छः से ज़्यादा नहीं होगा। यदि टोटल रहता फैक्टोरियल लेते हैं, ये तीन फैक्टोरियल इतना होगा, यदि टोटल रहता तो पाँच फैक्टोरियल लेते हैं, तीन फैक्टोरियल, आंसर इसका डी होगा। अब हम लोग 68 का देखते हैं। ये है बहुत लंबा, इसको डिटेल से समझना है, ट्रिकी से अच्छा रहेगा बेसिक समझे, इसको कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा पहले कि ये है क्या। इसको क्या करेंगे, इसको पहले क्वेश्चन को समझेंगे। ए और बी दो बर्तन है, ठीक है। ए में 20 लीटर है, कितना लीटर, 20 लीटर। बी में कितना सो नहीं पता, दोनों में अलग अलग द्रव है, ठीक है। इसमें से एक और बर्तन है जिसमें उझलना है, क्या करना है, उड़ेलना है। देखिए क्या प्रश्न है, इसमें से एक ही 4 लीटर बाहर निकाल दी जाती है, इसमें से 4 लीटर इसमें डाल दिया जाता है, ठीक है। तो बच गया कितना, 16 लीटर। इसमें से फिर 4 लीटर इसमें डाल दिया जाता है, इसमें कितना सो नहीं पता, बस इसमें जा रहा है। अब ये 4 लीटर उड़ेल दिया, ये 4 लीटर जो है ट्वेंटी का कितना परसेंट है, 20 परसेंट, दस परसेंट दो लीटर, 4 लीटर यानी 20 परसेंट, यानी अब जो आया 4 लीटर वो हो गया 20। देखिए आगे बताते हैं, फिर है डाल दी जाती है मिश्रण को 4 लीटर फिर बाहर निकाला जाता है और फिर से 4 ये क्या करता है बी डाल दिया जाता है। तो अब बताना है कि उसमें क्या बचा। अब फिर से इसको डालने के बाद 20 हो गया, 20 होने के बाद फिर से 4 डाल दिया जाता है, फिर से ये 4 डाल दिया जाता है, तब क्या हुआ, ओके। पहला बार में तो 16 बचा, ये 4 आ गया, ठीक है। अब ये हो गया 20, ओके। अब 20 में से 4 लीटर बाहर जा रहा है, ध्यान दीजिएगा ध्यान से, 20 में से ये प्योर ए नहीं है, उसमें बी भी है मिश्रण में, तो 20-20 परसेंट दोनों में से जाएगा। 16 का 20 परसेंट क्या होता है, 16 का 20 परसेंट चला गया, 16 दूना 32, यानी इसमें से 3.2 गया, ठीक है। इसमें से 4 दूना 8, 0.8 गया, ठीक है। बचा कितना, बच गया।
और यहाँ से ये बचा दो, सोलह में से तीन पॉइंट आठ गया तो क्या बचा, आठ बचा, ये बचा बारह, बारह पॉइंट आठ लीटर बचा ए, और इधर से चार लीटर फिर ओरिजिनल आ गया, इसमें चार ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, घटाओ तो इसको पहले, तो घटाएंगे तो तीन पॉइंट दो होगा और चार आ गया तो सात पॉइंट दो, यानी ये बचा ए और ये बचा बी। अब ये इन्हीं दोनों को रेशियो बताना है, काटेंगे तो आएगा हमारा, आप इसको कट करोगे ऑप्शन नंबर सी आएगा, ठीक है। ये था क्वेश्चन। इसका ट्रिकी है, ट्रिकी बता दूं, इसका ट्रिकी ये है, ट्रिकी से अच्छा रहता बेसिक समझना, बेसिक में कुछ नहीं था, दो बार निकालना था। इसका ट्रिकी ये है, बीस है पहले, फिर सोलह पॉइंट बीस, फिर सोलह पॉइंट बीस, जो आएगा उसको माइनस कर देना है फिर बीस से, और ये आएगा ए का वैल्यू, उसके बाद फिर बीस माइनस कर देंगे वो आ जाएगा बी का वैल्यू, ठीक है, और दोनों का रेशियो निकाल देंगे, करेक्ट। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में sixty nine number, sixty nine number question में है कि एक बल्लेबाज की उसकी पचासवीं पारी के बाद औसत स्कोर इतना था, ठीक है, पचास है, उसके बाद स्कोर क्या था छियालीस पॉइंट चार, तो टोटल क्या हो गया, मल्टीपल कर दो। साठवीं पारी के बाद औसत स्कोर इतना बढ़ जाता है, यानी इसमें दो बढ़ जाता है, साठ दो बढ़ा दो, दो पॉइंट छः, तो क्या हो गया, तीन बढ़ गया ना, यानी उनचास हो गया। पिछली दस पारियों में औसत स्कोर क्या था, इन दोनों का मल्टीपल करके डिफरेंट बता देना है, उसके बाद दस से भागा कर देना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। इन दोनों का मल्टीपल जो आएगा वो फिर डिफरेंट कीजिए, फिर दस से भागा दीजिए, जो आएगा वो आंसर। अब हम लोग चलते हैं seventy number question. Seventy number question में है कि चावल के प्रति किलो मूल्य इतना वृद्धि होने पर एक व्यक्ति इतना में छः किलो कम खरीदता है, यानी पच्चीस परसेंट बढ़ जाने के बाद छः कम खरीदता है, यानी सौ बराबर क्या था चौबीस, यानी पहले क्या था भाई, पहले इतना था, अब कितना हो गया तीस, यानी तीस में इतना खरीद रहा है, ठीक है, तो बारह सौ अभी कितना है, अभी का पूछा ना, प्रारंभिक पूछा है, प्रारंभिक पूछा है तो क्या होगा चालीस, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं seventy one number question. Seventy one number question में है कि किसी कार्य को बीस प्रतिशत आठ दिन में पूरा कर सकता है, एक्स, एक्स है वाई है, किसी कार्य को बीस परसेंट, किसी कार्य का बीस परसेंट, कोई कार्य हंड्रेड परसेंट है उसका बीस परसेंट आठ दिन में पूरा करता है, ओके, बीस परसेंट आठ दिन में, तो टोटल काम कितना दिन में करेगा, हंड्रेड परसेंट यानी पाँच, पाँच से मल्टीपल करेंगे चालीस दिन में करेगा।
पच्चीस परसेंट छः दिन में करता है, हंड्रेड परसेंट यानी पच्चीस चौके सौ, छः चौके चौबीस दिन में करेगा, करेक्ट। अब कह रहा है यदि वे दोनों साथ काम करते तो उस कार्य का चालीस प्रतिशत कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है? पूरा काम इतना दिन में करते हैं, ये पूरा काम इतना दिन में करते हैं, दोनों मिलेंगे तो क्या होंगे, चालीस, पूरा काम कितना दिन में करेंगे दोनों मिल करके, तो चालीस चौबीस, ये यही होता है फार्मूला ना, और दोनों को ऐड कर देंगे, चालीस प्लस चौबीस, सॉल्व कीजिए, चौंसठ हुआ, चालीस चौबीस चौंसठ, छः चौके चौबीस, चार छः का चौबीस और सोलह चौके चौंसठ, ये छः हुआ, सोलह हुआ, ये चार चौके सोलह, चार दान का चालीस, दो तीन पाँच, यानी पंद्रह दिन में, पंद्रह दिन में हुआ फुल काम, हंड्रेड परसेंट काम, चालीस प्रतिशत काम निकालना है तो क्या होगा चालीस प्रतिशत का, चालीस प्रतिशत के लिए क्या होगा, हंड्रेड परसेंट पंद्रह दिन में करता है तो चालीस परसेंट काम कितना दिन में करेगा, तो और कम लेगा, तो चालीस अपॉन हंड्रेड डिवाइड करो, बीस दूना बीस पच्चे पाँच या दूना छः, यानी छः दिन में चालीस परसेंट काम करेगा दोनों मिल करके, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं next question, seventy two number question. ये क्या है भाई, ये है दोनों का, ये थोड़ा देखने में ज़्यादा स्टेटमेंट लग रहा है लेकिन कुछ नहीं है। देखिए, एक कार भी किलोमीटर प्रति आवर की दर से चलता है एक्स से लेकर के वाई तक, एक्स से वाई तक कितना किलोमीटर के चलता है, पहले चलता है भी किलोमीटर की दर से, फिर उधर से लौटता है टू भी, फिर इधर से जाता है थ्री भी, फिर इधर से आता है फोर भी, फोर भी। अब बता रहा है कि टोटल औसत चाल क्या हुआ, संपूर्ण यात्रा में औसत चाल क्या है, तो क्या करते हैं, total distance upon total time, यही होता है ना फॉर्मूला। तो टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया, मान लेते हैं ये डिस्टेंस को डी, ओके, ये है चाल, स्पीड। फॉर्मूला क्या होता है, speed is equal to distance upon time, यही होता है ना। तो औसत चाल निकालने के लिए क्या होता है, total distance upon total time. तो टोटल डिस्टेंस चार बार गया है, एक दो तीन चार, तो टोटल टाइम कितना हो गया, फोर डी। टोटल टाइम निकालना है, टाइम निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, ये चाल दिया हुआ है, distance upon time, distance upon speed, तब ना टाइम निकलेगा। तो distance D upon V plus D upon two V plus D D upon three V plus D upon four V, यही ना। उसके बाद क्या करेंगे, फोर डी, चारों को एलसीएम निकालिए, चारों को एलसीएम क्या होता है बारह, तो बारह से करेंगे तो बारह डी, छः डी।
प्लस चार डी प्लस चार तीन बारह थ्री डी। ओके, अब क्या होगा, चार डी ऊपर चार डी रहेगा, चार तीन सात तो छः तेरह बारह इक्कीस बटे बारह, ये डी से डी खत्म हो जाएगा, चार अपॉइंट एक बारह अपॉइंट इक्कीस, बारह चौक अड़तालीस अपॉइंट, कुछ मिस्टेक हो रहा है, चार डी बारह अड़तालीस अपॉइंट अपॉन बारह, इसको काटिए, जो आएगा उसी के बीच में आंसर होगा। ठीक है, ये था इसका सॉल्यूशन। अब हम लोग चलते हैं next question, twenty three number question. Seventy three number question में है कि एक वर्ग और एक वृत्त के प्रतिच्छेदन के बिंदुओं का न्यूनतम संख्या दो है। स्टेटमेंट है, एक वर्ग और वृत्त के प्रतिच्छेदन बिंदुओं की अधिकतम संख्या आठ है। न्यूनतम बोल रहा है तो दो और अधिकतम बोल रहा है तो आठ। उपयुक्त में से कौन सा सही है? केवल एक, केवल दो। एक वर्ग लीजिए, वर्ग में न्यूनतम कितना होगा प्रतिच्छेदन बिंदु? तो न्यूनतम एक या दो होगा, कितना होगा? तो न्यूनतम लेने के लिए आपको चार कम से कम, एक दो तीन चार, तब तो सर्कल बनेगा, ऐसे तो छोटा बन जाएगा फिर। ठीक है, और अधिकतम आठ होता है, होगा, कैसे होगा? इस प्रकार से, इसलिए इसका केवल आंसर दो होगा। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग next question, twenty four number question. Twenty four number question में क्या है, एक व्यक्ति को धारा की उल्टी दिशा में जाने की अपेक्षा धारा की प्रवाह की दिशा में किसी निश्चित दूरी को नौ द्वारा खेने में आधा समय लगता है। अचल पानी में चाल की धारा, अचल पानी में चाल का धारा की चाल से क्या है, मतलब अनुपात क्या है। ठीक, वो धारा के साथ चलेगा। सपोज मान लीजिए ये नदी है, नदी में धारा इधर की ओर बढ़ रहा है, टाइम जब जिधर की ओर धारा बहता है उसको डाउनवर्ड बोलते हैं और जिधर अपोजिट को अपवर्ड बोलते हैं। तो इधर जाने में ज़्यादा आसान लगेगा, यानी कम टाइम लगेगा, यानी टाइम अपवर्ड और टाइम डाउनवर्ड। ठीक है, डाउन की तरफ जाने में कम टाइम लगेगा और अपवर्ड में ज़्यादा टाइम लगेगा। ठीक है, और दोनों इसमें क्या होंगे, अपवर्ड में धारक क्या होता है, इधर प्लस होता है, इसलिए यहाँ पे मान लेते हैं एक्स वाई दोनों का चाल, तो क्या हो जाएगा टू, ये दुगना है ना, एक्स प्लस वाई, और इधर एक है तो एक्स माइनस वाई। अब ये दोनों को बराबर कर सकते हैं, एक्स और वाई का वैल्यू फाइंड करना है और बताना है। ठीक है, एक्स और वाई का ही रेशियो पूछा है, तो क्या होगा, two x plus two y is equal to x minus y. ये टू यहाँ रहेगा, इधर आएगा तो थ्री हो जाएगा, इधर जाएगा तो वन हो जाएगा, यानी three y is equal to x, correct.
का रेशियो क्या आ गया, X ratio Y is equal to three ratio one. इसका आंसर क्या होगा, डी। ठीक है, अब हम लोग चलेंगे next question, twenty five number question. इसमें क्या है कि प्राकृतिक संख्याओं में ऐसे कितने युग में हैं, पेयर हैं जिनके वर्गों का अंतर 63 है। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन कर सकते हो, देखने में आसान है। क्या बोल रहा है भाई, पहले तो आपको वर्ग वाला संख्या लिखना पड़ेगा। एक का स्क्वायर क्या होता है, एक होता है, दो का स्क्वायर क्या होता है, चार होता है, तीन का स्क्वायर क्या होता है, नौ होता है। उसी प्रकार से नौ हो गया, सोलह हो गया, पच्चीस हो गया, छत्तीस हो गया, उनचास हो गया, चौंसठ हो गया, इक्यासी हो गया, सौ हो गया। ठीक है, अब क्या होगा, एक सौ इक्कीस हो गया, एक सौ चवालीस हो गया, एक सौ, इस प्रकार से आगे बढ़ते रहेगा। ठीक है, तो इसमें क्या है देखिए, कोई युग में बताइए जिसमें 63 का डिफरेंट हो। ये 64 है और ये 1 है, ये इन दोनों का डिफरेंट क्या होगा, ये 1 और 64 का डिफरेंट 63 आ रहा है ना। इसी प्रकार से आपको चुनना है। ठीक है, और ढूंढिए। अभी ये इक्यासी और 144 का डिफरेंट भी आता है, तो एक दो हो गया। एक और आता है 32 का स्क्वायर और 31 का स्क्वायर करने पर ये आता है, इसके बाद कहीं नहीं आता, थ्री पेयर होंगे। ठीक है, ये वाला आपको सिर्फ जानना चाहिए। आप दो ढूंढेंगे उसके बाद दो ऑप्शन में है भी गलत हो जाएगा, इसलिए आपको ये मालूम होना चाहिए। ठीक है, अब है 63 नंबर क्वेश्चन। 63 नंबर क्वेश्चन में है कि दो बटा तीन, तीन बटा चार, चार बटा पाँच और पाँच बटा छः में पाँच जोड़ दिया जाए ऊपर नीचे तो सबसे न्यूनतम परिवर्तन किस में होगा। तो सबसे इस प्रकार से यदि रहे तो सबसे न्यूनतम परिवर्तन इसमें होता है, यानी बड़ा वाला संख्या में, नंबर में, इसलिए डायरेक्ट इसका आंसर ये होगा। ये कॉन्सेप्ट है, यदि आप फ्रैक्शन और डेसिमल वाला वीडियो देखेंगे तब समझ में आएगा। इसमें क्या है कि एन जो है थ्री से बड़ा है, लेकिन थ्री से, देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट कैसे लिखा है, यहाँ तक पहले पढ़ो, उसके बाद यहाँ तक पढ़ो, उसके बाद पढ़ो आगे। देखिए क्या है, एक अंक तीन, सॉरी एक अंक एन बड़ा है तीन, भाज है तीन से, लेकिन छः से भाज नहीं है। देख रहे हो किस प्रकार से ट्रांसलेट किया जाता है सी सेट में। इस प्रकार से ट्रांसलेट रहेगा तो बच्चा पढ़ के भूल जाएगा कि कह क्या रहा है। इसलिए इसको ये समझना है कि तीन से बड़ा है कोई एक संख्या, तीन से भाज है बट छः से भाज नहीं है, तो निम्न में से कौन होगा जो चार से भाज है। तो इसको बनाने के लिए क्या करेंगे, तीन से बड़ा का मतलब क्या हुआ, चार पाँच छः ने आगे कुछ भी, तीन से बड़ा है, तीन से विभाज्य है, छः से नहीं, तीन से भाज है लेकिन छः से विभाज्य नहीं है, तो कौन सा संख्या होगा? तो ये होगा नौ। ये नौ जो है तीन से भाज है बट छः से नहीं है, तो एन के जगह पे नौ रखो और जो चार से भाज हो जाएगा वो ऑप्शन सही होगा। पहला ऑप्शन नौ दूना अठारह नहीं हो रहा, नौ तिया सत्ताईस ये भी नहीं हो रहा, नौ दूना अठारह चार बाईस ये भी नहीं हो रहा, नौ तिया सत्ताईस एक अट्ठाईस ये हो जा रहा है चार से भाज, इसलिए ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर। अब चलेंगे हम लोग ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन। इसमें ये बताया है कि एक लीटर पानी का भार एक के जी से है तो कितने घन मिलीलीटर मिलीमीटर पानी का भार इतना ग्राम होगा। आपको पहले मिलीमीटर लीटर केजी ग्राम का कॉन्सेप्ट मालूम होना चाहिए। एक ट्रिक है जिसको हम लोग कहते हैं milli centi deci metre deca hecto kilometre. यानी इसमें क्या है कि यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए दस से मल्टीपल, यहाँ से यहाँ से दस से, यहाँ से यहाँ दस, यहाँ से यहाँ दस, यहाँ से यहाँ दस, यहाँ से यहाँ दस। इस मीटर के जगह पे आप लीटर लिख दो, ग्राम लिख दो, कुछ लिख दो। मीटर के जगह पे ग्राम लीटर कुछ भी, तो यहाँ पे लीटर है, यहाँ मीटर है, तो ऐसा नहीं समझना, यहाँ ग्राम है। तो किससे किससे कंपेयर करना है, ग्राम और मिलीमीटर से। यहाँ पे लीटर होता, गलत लिख दिया है, मिलीलीटर से और ग्राम से। तो मिलीलीटर से और सीधे यहाँ तक चले जाओ, लीटर है ना, तो क्या होगा, तो इसमें क्या होगा कि एक मिलीलीटर बराबर कितना होता है, यदि यानी एक दो छः जीरो बराबर होगा, यानी एक लीटर क्यूब बराबर इतना मिलीलीटर होगा। इसको ग्राम से करेंगे तो एक केजी में कितना ग्राम होता है, एक हज़ार, तो क्या होगा थ्री जीरो, तीन जीरो से तीन जीरो खत्म, यानी एक हज़ार रेशियो एक। पानी पूछा है ना, तो पानी का भार इतना ग्राम में क्या होगा, एक जीरो और खत्म होगा, ये सी आंसर होगा इसका। ठीक है, डिवाइड करना है जीरो पॉइंट एक ग्राम में इतना, तो जीरो पॉइंट इतना में कितना ग्राम, तो सौ। ठीक है, अब हम लोग चलेंगे नेक्स्ट। इसमें है कि पानी से भरे हुए एक बर्तन का भार चालीस के जी है, यदि यह एक तिहाई भरा हुआ है तो इसका भार बीस के जी हो जाता है, तो खाली बर्तन का भार क्या होगा। ध्यान दीजिएगा, एक बर्तन का भार चालीस के जी है, यदि यह एक तिहाई भरा हुआ है तो इसका भार बीस के जी हो जाता है।
सिंपल है कि पानी से भरे हुए पूरा फूल रहेगा, देखिएगा ध्यान से, ये फूल रहेगा तो इसका वेट 40 केजी है, और यदि ये वन टू थ्री यहाँ तक रहता है तो इसका वेट 20 केजी हो जाता है। ठीक है, यानी जो 20 केजी लीटर का पानी है दो तिहाई का बराबर है, यानी दो तिहाई बराबर दो दो पार्ट बराबर 20 केजी, तो एक पार्ट बराबर क्या 10 केजी, तीन पार्ट बराबर 30 केजी, बर्तन का भार 10 केजी, सिंपल। ठीक है, बहुत आसान क्वेश्चन। अब है लास्ट क्वेश्चन। एक मेढक फिसलन वाली दीवारों पर 4.5 मीटर गहरे एक सूखे कुएं से बाहर आने की कोशिश करती है। पर, प्रत्येक बार मेढक 30 सेंटीमीटर फुदकता है और 15 सेंटीमीटर नीचे सरक जाता है। कुएं से बाहर आने के लिए मेढक के लिए जरूरी फुदकने की संख्या क्या है? ये क्लास सेवन का मैथ का पहला चैप्टर में है। सेम उसमें था, सेम यही क्वेश्चन है और कुछ नहीं है, उसमें बंदर था और कुछ नहीं था, बाकी यही था। क्या था भाई, सेम, मतलब कोई डिफरेंट नहीं है। सोच लो क्लास सेवन का मैथ का पहला चैप्टर का ही क्वेश्चन है कि 4.5 मीटर है, ये मान लो 4.5 मीटर है। ठीक है, इसको सेंटीमीटर में आप चेंज कर दो, क्यों? क्योंकि सेंटीमीटर में यहाँ पे है ना, तो 4.5 मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर, साढ़े चार सौ मीटर सेंटीमीटर, एक मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर। ठीक है, अब क्या करेंगे, ये काउंट करेंगे, यहाँ से कुआं है तो नीचे से शुरू करेंगे, ऊपर तक इसको जाना है।